सीएम गहलोत की केंद्र से अपील, राज्य के बाहर के मजदूरों को एक बार घर जाने की मिले छूट। भारत सरकार ने गाइडलाइन जारी की है, जो मजदूर कैंपों में रह रहे हैं और राज्य के भीतर हैं उनको घर जाने की छूट दी जाए। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा कि केंद्र का ये कदम स्वागत योग्य है, लेकिन मैं पत्र लिख रहा हूं कि जो मजदूर राज्य के बाहर हैं उन्हें भी एक बार घर जाने दिया जाए। उन सबके मन में ही एक बार मैं घर जाकर आऊं। सीएम गहलोत ने कहा, राजस्थान के लोग बड़ी संख्या में देश भर में हैं, वे एक बार घर आना चाहते हैं। खेलते समय में बोरवेल में गिरा बच्चा, रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू। कोरोना से जूझ रहे राजस्थान में एक बच्चे के बोरवेल में गिर जाने से हड़कंप मच गया है। घटना जोधपुर के जोईतरा गांव की है। बताया जा रहा है कि 5 साल का रोहित सोमवार सुबह खेलते समय बोरवेल में गिर गया। मौके पर एसडीएम समेत पुलिस फोर्स पहुंच गई और बच्चे को निकालने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। फिलहाल बच्चे को ऑक्सीजन की सप्लाई दी जा रही है। फिलहाल बच्चे की हालत ठीक बताई जा रही है। मास्क पर सरकार सख्त, आज से मास्क नहीं पहना तो होगी 1 साल की जेल। आज से लागू किए गए मॉडिफाइड लॉकडाउन के दौरान मास्क पहनना अनिवार्य कर दिया गया है। अगर कोई बिना मास्क पहने घूमता नजर आया तो उसे 1 साल के लिए जेल की हवा खानी पड़ेगी। उस पर आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 के तहत कार्रवाई की जाएगी। सरकार ने इस संबंध में सभी जिला कलेक्टर्स को निर्देश जारी किए हैं। रमजान अक्षय तृतीया पर लॉकडाउन का पालन करें, गहलोत। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा कि आज से शुरू हुए मॉडिफाइड लॉकडाउन का ये कतई मतलब नहीं है कि लोग घरों से बाहर निकल सकते हैं। लोग किसी भी स्थिति में बाहर न निकलें और अपनी जिंदगी खतरे में न डालें। लॉकडाउन का उसी तरह से पालन करें जैसे वे अब तक करते रहते हैं। आवश्यक सेवाओं के अतिरिक्त कोई बाहर निकला तो कार्रवाई होगी। उन्होंने कहा, इसी महीने शुरू होने वाले रमजान और अक्षय तृतीया के अवसर पर लॉकडाउन का पूरी तरह पालन करें। देश में 17,000 के पार पहुंचा संक्रमितों का आंकड़ा, अब तक 543 की मौत। भारत सरकार की लाख कोशिशों और लॉकडाउन के बाद भी इसकी रफ्तार तेजी से आती जा रही है। भारत में कोरोना वायरस के मामले बढ़कर 17,000 के पार पहुंच गए हैं। इसके अलावा 543 लोगों की मौत हो चुकी है। आंकड़ों के अनुसार पिछले 24 घंटों में कोरोना के 1,553 नए मामले सामने आए हैं। आंकड़ों के अनुसार देश में अभी तक कोरोना के पॉजिटिव मरीजों की संख्या 17,265 हो गई है।